तो लास्ट वीडियो हमने क्या देखा था फैंट्स वोडिस्टाइजेशन इस दा फेनामिन आफ मेक्सिंग रीकास्टिंग ऑफ दी अटोमिक और्बिटल ऑफ अनेक्वल एनर्जी इंटु दी इक्वल एनर्जी यह हमने देखा था है अग्जामपल कौन सा लिया था दोस्त यस दी एस्टी थी हैविड़ाजेशन ओफ वाट मिथेइन चीज फ़र मॉलीकूल का कौन सा है बड़ाजेशन होता है एस्टी थी हैविड़ाजेशन होता है और चार बॉंड बनते हैं यह हमने देखा था दोस्तों इसको अम लोग फिर से कंटीडू कर देते हैं आगे की C2H6 इस इथेन मॉलिकूल में भी हैविड़ाजेशन होता है वह sp3 हैवर सिंपल देखे ना बॉंड कितने 4 बॉंड है 1234 for this carbon 1234 for this carbon इसका मतलब 4 band है तो info sources मतलब this is the sp3 hybridized carbon sp3 hybridized carbon फिर इस एक बर हम देख लेते हैं hybridization के लिए हमने क्या देखा था carbon atomic number six in ground state electronic configuration ground state electronic configuration क्या होगा 1s2 then 2s2 2p2 किस तरीके से 1s में 2 electron 2s में 2 2p में again 2 electron इस तरीके से यह हमने देखा था 1s2 2s2 and 2p2 excited state में क्या होगा दोस्तो excited state में s में जो 2 electron है वो as it is अब इसमें जो next 2s में जो 2 electron है एक electron promote होकर यहां पर आएगा so now the p will have yes one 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 each यह electron यहां चला गया तो 2s में 2p में 3 फिर जब इसका hybridization होगा दोस्तों इसका hybridization होगा तो चारो और्बिटर मिल जाएंगे यह तो first shell है तो इसको छोड़ इजे नाम को ना second shell में अब यह चारो जो है चारो कौन से orbital है these four all sp3 hybridized orbital sp31 sp32 sp33 sp34 यह फिलाल s और तीन पी excited state में 1s and 3p अब यह hybridized हो गए चारो भी तो यह जो चार hybridized हो गए अब इसको हम क्या कहेंगे this is our sp31 sp32 sp33 sp34 यह चार sp3 hybridized orbital for a particular carbon अब देखिए दोस्तों जब यह दो carbon है ना यह carbon sp3 hybridized है मतलब now it is ready to form the four bond because it having the four unpaid electron चार unpaid electron है ठीक है ना तो चार unpaid electron में से अब देखिए क्या हो रहा है तीन hydrogen के साथ bond form कर रहा है sigma bond याद रखिए sigma bond ही जो है वो hybridized orbital का है मतलब hybridization में आता है ठीक है जो hybridized orbital है वो sigma bond form करते है un hybridized orbital हमेशा pi bond form करेंगे याद रखना है फिर से हम repeating क्या होगा जो hybridized orbital है hybridized orbital तो hybridized orbital हमेशा क्या form करेंगे याद रखिएगा sigma bond hybridized orbital सिग्मा बॉन कीप इन माइड है और pi bond un hybridized orbital form करेंगा ठीक है अगर un hybridized तो वो पाइब और फार्म करेंगा यह हमें याद रखना है दोस्तों नौ यह फर्स्ट कार्बन सेकंड कार्बन उसके वो भी क्या करेंगा तीन hydrogen के साथ bond form करेंगा और यह जो इसका carbon का bond है और इसका carbon का bond है वो दोनों मिलकर एक sigma bond form करेंगे यह हमारा sigma bond हो गया यह भी sigma bond actually but between the carbon and hydrogen sigma bond sigma bond sigma bond sigma bond sigma bond सो इसका मतलब क्या है 1234 चार sigma bond है ठीक है ना कितने sigma bond है एक दो तीन चार sigma one ठीक है दोस्तों तो चार sigma bond यह form कर रहा है यह 4 सिग्मा पॉर्ण और यह 4 सिग्मा पॉर्ण कर रहा है नव वाट कि इसी को हम लोग क्या करते है molecular जो orbital या फिर picture है वो उसमें देखते हैं हम लोग देखिए इस दो वन कार्बन इस दो अनादर कार्बन ठीक है चार लेक्टॉन है SP3 hybridized condition में चार लेक्टॉन है तो उसकों किस तरी किस दिखाते है देखिए इस दो वन एलेक्टॉन सेकंड एलेक्टॉन एंड थर्ड एलेक्टॉन वन दन चूट एंड थ्री अब एक बात यह कि जो चौथा एलेक्टॉन क्या है वो carbon carbon में sigma bond फोर्म हो रहा है what happens over here carbon carbon में sigma bond और बाकी यह चार hydrogen के साथ याद रखे है कितने चार hydrogen के साथ यह bond फोर्म करेगा और यह जो bond angle है difference यह जो bond angle है that is how much 109 degree and 28 minute और इसमें अगर हम इसके length की बात करते हैं यह जो sigma bond इसका length है so it is approximate 1.54 angstron this much so that is what all about the sp3 hybridization in ethane molecule ethane molecule में इस तरीके से sp3 hybridization होता है दोस्तों और ऐसे structure बनता है ठीक है यह ethane molecule है चारो भी sigma 1 है that is important thing यहाँ पर एक मने शाद निकाला नहीं hydrogen देखे चारो भी sigma 1 1 2 3 4 1 2 3 4 so this is all about the hybridization that is sp3 hybridization in ethane molecule ठीक है दोस्तों जो deal out है पखका मुझे पूछना और यह आपका हग बिल्कुल पूछना हो सकता है कभी-कभी पढ़ाने में समझाने में कोई दिक्कत हो जाती है यह समझने में कभी-कभी आपको दिक्कत होती है तो बिल्कुल आप पूछना है आपका हाख है दोस्तों ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में आफिर नेक्स टाइप आफ दा हाइबरडाजिश में तब तक के लिए बाबाए